हाय फ्रेंड्स, मैं KUMAR DHANJIT SINGH। मैं आप सभी को इस वीडियो में SSC GD का जो 2019 में एग्जाम हुआ था उसमें से MATH का पार्ट 26 वीडियो आप लोगों के सामने एक प्रैक्टिस सेट के रूप में प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस पार्ट में 22 फरवरी 2019 को shift -2 में जो भी MATH से 25 प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों को हल करूँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे 27, 45, 30 से विभाजित किए जाने पर हर मामले में यानी प्रत्येक मामले में शेष 5 आता है। तो इसके लिए हम, हम लोगों को क्या करना होगा, 27, 45 और 30 का एलसीएम निकाल करके जो एलसीएम आएगा उसमें प्लस 5 कर देंगे, ठीक है, तो वही आंसर हो जाएगा। अब देखिए जब इसका एलसीएम निकालेंगे आप तो ऐसे निकल जाएगा, ठीक है, इसका एलसीएम आ जाएगा आपको 270 और 5 प्रत्येक मामले में बच रहा है यानी 5 इसमें जोड़ देना है, तो यहाँ क्या हो जाएगा 275। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न फिर चार्ट से, ठीक है, इस चार्ट से आपको ल-, 3 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। किसी भी शिफ्ट में आपका हो 3 क्वेश्चन आ रहा है, इसलिए आपके शिफ्ट में 3 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। इस चार्ट को इसी में समझा दे रहा हूँ, आगे मैं नहीं समझाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे छात्रों का नाम दिया गया है, जैसे में कि दो मतलब 5 छात्र हैं, ठीक है। आगे यहाँ पे गणित दिया गया है यानी MATH, रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री, ये फिजिक्स दिया गया है, ये बायोलॉजी दिया गया है, ठीक है। जो गणित है 150 अंकों का है और केमिस्ट्री 130 का, और भौतिक विज्ञान जो है 120 का, और जीव विज्ञान जो है एक सौ का। सबको अगर जोड़ देंगे आप तो डेढ़ डेढ़ तीन सौ और तीन, तीन सौ और दो सौ कितना हो जाएगा 500, यानी टोटल 500 अंकों का है, ठीक है। और देखिए ये हरीश का दिया गया है, मतलब MATH में कितना नंबर लाया है, और ये रसायन विज्ञान में ऐसे मतलब जो दिया गया है ये सब नंबर दिया गया है, ठीक है। ये जो है हरीश का नंबर है, ये जो है रमन का नंबर है, देख सकते हैं आप। तो ऐसे ही दो दो चा-, मतलब पांचों छात्रों का दिया गया है, ठीक है। अब प्रश्न क्या कर रहा है, प्रत्येक विषय में 50% से कम अंक प्राप्त करने वाले कितने छात्र हैं। तो यहाँ पे आप ऐसे कर सकते हैं, देखिए सबको जोड़ करके, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं, सबको जोड़ करके बटा में 500। या आप अगर देखेंगे तो देखिए प्रत्येक विषय का रहा है यानी सभी सब्जेक्ट में उसका 50% से कम अंक होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे भी आप बना सकते हैं यहाँ टेबल से ही देख करके यानी चार्ट से ही देख करके, ठीक है। जैसा कि देखेंगे पहला में देखेंगे तो 90 है यानी 150 में 90 यानी 50% से प्लस है, तो हरीश का तो ऐसे ही नहीं होगा, ये गलत हो गया इस क्वेश्चन के अनुसार, ठीक है। रमन का 80 है, 80 दूना 160, ये भी गलत हो जाएगा। 70 दूना 140, देखिए यहाँ पे हो सकता है, बट यहाँ पे देखिए भौतिक विज्ञान में इसने क्या किया है, देखिए जैसे केमिस्ट्री में देखेंगे तो 60, ए, दूना 120, मतलब इसमें भी पचास, केमिस्ट्री में भी 50% से कम लाया है। भौतिक विज्ञान में देखेंगे तो भौतिक विज्ञान 120 अंक का है जिसमें कि 80 लाया है यानी 50% प्लस हो गया, ये भी कैंसिल। अब आगे देखिए ऐसे ही देखेंगे मनोज में, यानी चौथा नंबर में, तो मनोज में भी वही हाल है, ठीक है। अब देखिए पाँचवें में अजमत में, अजमत में चालीस आया है MATH में, जो कि पचास परसेंट से कम है। रसायन विज्ञान में एक सौ तीस है, जो कि पैंसठ होना चाहिए, ये भी कम है। इसमें साठ होना चाहिए बट अड़तीस है। बायोलॉजी में वैसे ही आपको पचास होना चाहिए बट अड़तालीस है, इसलिए इसका क्या हो जाएगा, अजमत वाला हो जाएगा। यानी यही एक छात्र है जो कि पचास परसेंट से प्रत्येक विषय में कम अंक लाया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो इसमें प्रश्न जो था प्रत्येक विषय में पचास परसेंट से कम अंक प्राप्त करने वाले कितने छात्र हैं, तो क्या हो जाएगा, एक छात्र है। ये आप लोग यहाँ से जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। ये पहले वाला का है, यानी हरीश का है, ये जो है रमन का है, ये राजेश का है, ये मनोज का है और ये अजमत का है, ठीक है। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं, सबके डिवाइड पाँच सौ कर दीजिए, ठीक है। तो किसका पचास परसेंट से कम है आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे आप आंसर देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, यदि किसी निश्चित संख्या का बीस परसेंट किसी अन्य संख्या के तीन बटा चार के बराबर है तो संख्याओं का अनुपात, संख्याओं के बीच का अनुपात क्या है। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। अब देखिए मान लेते हैं कि वो संख्या एक्स है, ठीक है, पहली संख्या, तो इसका जो है बीस परसेंट, बी यानी बीस परसेंट तो बीस और परसेंटेज के मतलब बटा में सौ, ठीक है, बराबर। क्या बोल रहा है कि किसी अन्य संख्या के, अन्य संख्या मान लेते हैं वाई है, का तीन बटा चार के बराबर है। अब देखिए एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दो से कट जाएगा ये पाँच बार में। अब देखिए इधर कटने वाला कोई नहीं है, तो अब अनुपात में करना है तो हम क्या कर देंगे इसको एक्स और उधर से वाई ला देंगे, नीचे आ जाएगा। अब देखिए उधर तीन बटा चार है और इधर एक बटा पाँच है, तो पाँच उधर जाएगा तो ऊपर हो जाएगा, यानी तीन पाँच हो जाएगा पंद्रह बटा में चार, ठीक है। तो इसको रेशियो में लिखेंगे तो कैसे लिख देंगे, पंद्रह रेशियो चार, ठीक है। यहाँ पर ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न बोल रहा है कि चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही एक ट्रेन द्वारा डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी तय करने में लगने वाला समय, यानी एक घंटा में ये चालीस किलोमीटर दूरी तय कर सकती है, तो डेढ़ सौ किलोमीटर दूरी तय करने में इसे कितना समय लगेगा, ठीक है। यानी एक सौ पचास डिवाइड बाई हम चालीस कर देंगे यहाँ पे, जीरो से जीरो कैंसिल, चार से करेंगे तो देखिए चार तिहाई बारह, अब आपको हो जाएगा तीन बचेगा, चार सत्ते अट्ठाईस पॉइंट पाँच, यानी तीन दशमलव सात पाँच घंटे, ठीक है। तो ये तीन घंटा हो जाएगा इसको, ठीक है। अब पॉइंट सात पाँच, तीन घंटा तो ये हो गया, पॉइंट सात पाँच और बचा है तो पॉइंट सात पाँच, जो पॉइंट सात पाँच है तो इसको घंटा में बदलने क्या करेंगे, तो पॉइंट सात पाँच इंटू साठ कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, मिनट में आ जाएगा, ठीक है, घंटा से मिनट में। तो अब देखिए पॉइंट है तो इसके लिए क्या हो जाएगा, बटा में सौ हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आ, हो जाएगा ये आपको पाँच दूना के दस, माने दो पाँच दस और दो तिहाई छः, और पाँच से एक कट जाएगा पंद्रह बार में, यानी पंद्रह तिया पैंतालीस, तो ये क्या हो जाएगा मिनट, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन घंटा पैंतालीस मिनट, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक समपार्श्व का आधार एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी भुजा पाँच मीटर है और ऊंचाई बीस मीटर है, तो समपार्श्व का आयतन क्या है।
तो आपको समपार्श्व यानी जिसका कि एक समबाहु त्रिभुज है तो इसका आयतन आपको होता है रूट थ्री बाई फोर, ठीक है, root three by four into भुजा स्क्वायर यानी ए स्क्वायर यहाँ पे लिख देते हैं, इंटू ऊंचाई, ठीक है। तो यहाँ पे मान पुट करते हैं अब। अब देखिए यहाँ जगह कम था इसलिए यहाँ पे लिख दिया हूँ। अब देखिए रूट थ्री बाई फोर, अब भुजा कितना दिया था, पाँच दिया था, तो पाँच इंटू पाँच कर दिया, इंटू ऊंचाई दिया था बीस, तो बीस लिख दिए, ठीक है। चार से ये कर जाएगा पाँच बार में पचास पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। फिर उसी चार्ट से अगला क्वेश्चन ये आया है, ठीक है। इस चार्ट में देखिए जो संख्या ये दिया गया है, सॉरी मैं माफ़ी चाहूँगा उस प्रश्न के लिए जो चार्ट समझा रहा था उसमें जो ये दिया गया है ये अंक नहीं, ये परसेंटेज दिया गया है, ठीक है। यानी सौ में सत्तर परसेंट इसने, जैसे विज्ञान में देखेंगे तो हरीश ने सत्तर परसेंट लाया हुआ है, ठीक है। यहाँ सत्तर नंबर नहीं सत्तर परसेंट है, ठीक है, ये प्रतिशत में दिया गया है। अब देखिए अब ये चार्ट मतलब सिर्फ यही गलती किया था मैंने, परसेंटेज ना करके यहाँ बोल दिया था कि ये नंबर लाया गया है, ठीक है। तो यही गलती किया था, बाकी सब सेम सही है, ठीक है, वही है। तो यहाँ पे प्रश्न बोल रहा है, देखिए यही चार्ट दिया गया है, इस चार्ट से पूछ रहा है कि रसायन विज्ञान में सभी पाँच छात्रों द्वारा प्राप्त औसत अंक कितना है। तो चलिए किसका पूछ रहा है, रसायन विज्ञान का। तो रसायन विज्ञान आप लोग देख सकते हैं ये है सामने वाली, ठीक है, यानी ये है। चलिए हम इसको क्या करते हैं, इसको सबसे पहले आपको ऐड करना होगा। औसत बराबर क्या होता है, संख्याओं का योग बटा में संख्याओं की संख्या। अब देखिए टोटल अंक कितने का है, 130 का। 130 में ये हरीश ने कितना लाया, पचास प्रतिशत, तो 130 का पचास परसेंट कितना हो जाएगा, पैंसठ हो जाएगा, प्लस। अब आगे देखिए 130 का तीस परसेंट कितना होगा, उनतालीस हो जाएगा, प्लस 130 का साठ परसेंट कितना हो जाएगा, तेरह छक्का अठहत्तर, यानी सेवेंटी एट हो जाएगा। अब इसका पचहत्तर परसेंट कितना हो जाएगा, सबको जोड़ करके क्या करना है, जैसा कि देख लीजिए हम मैं कर लिया हूँ, पचहत्तर परसेंट हो जाएगा आपको संतानवे दशमलव पाँच और हो जाएगा आपको पैंतीस परसेंट हो जाएगा आपका पैंतालीस दशमलव पाँच, ठीक है। अगर सबको जोड़ करके क्या करना है, डिवाइड कर देना है पाँच से। सबको अगर जोड़ेंगे तो आएगा आपको तीन सौ पच्चीस, ठीक है, तीन सौ पच्चीस बाटा में क्या कर देना है पाँच, यही औसत अंक हो जाएगा, ठीक है। तो ये कर जाएगा पाँच छक्का तीस, पचास पच्चीस, यानी पैंसठ हो जाएगा आपको औसत अंक इसका, ठीक है, पैंसठ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अगला प्रश्न है, पाँच संख्याओं का औसत 120 है, यदि एक संख्या को अलग किया जाए तो शेष चार संख्याओं का औसत 130 है, तो अलग की गई संख्या क्या है, ठीक है। पहले पाँचों संख्याओं का हम ये कर लेंगे कि पाँचों संख्याएँ होंगी कितनी, तो औसत दिया है 120, तो 120 से हम क्या करेंगे, पाँच संख्या होता तो पाँच में गुणा कर देंगे, यानी कितना हो गया 600। पहले कितना था, 600 अंक था। अब क्या कर रहा है कि एक हट जा रहा है तो कितना हो जा रहा है, चार गो का औसत हो जा रहा है आपको 130, ठीक है, 130। तो एक हट गया तो पहले पाँच था, अब क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, तो तेरह चौके कितना हो जाएगा बावन, यानी एक पाँच सौ बीस हो गया अब, ठीक है।
तो अब देखिए पहले छः सौ था तो ये कौ गो था, पाँच गो था, अब चार गो, तो एक गुड़े का ना, एक गुड़े का पूछ रहा है कि जो अलग हुआ है उसका कितना है, तो उसका अंक कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा अंतर, ठीक है, क्योंकि पहले छः सौ था अब हट गया तो पाँच सौ बीस रह गया, तो अस्सी यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न है, पच्चीस सौ यानी दो हज़ार पाँच सौ रुपया की अंकित मूल्य वाली एक शर्ट को दो हज़ार दो सौ में मिल रही है, कितने प्रतिशत छूट प्रदान की गई है। अब देखिए टी शर्ट था आपको पच्चीस सौ का, मतलब अंकित मूल्य उस पर लिखा हुआ था कि पच्चीस सौ में देंगे, ठीक है, बट मिला कितना में, तो बाईस सौ में मिल गया। कितना मिल गया, बाईस सौ में। तो पूछ रहा है कि कित-, तो यहाँ परसेंटेज कितना छूट दिया गया है, तो कौ रुपया पहले छूट दिया गया है, तो यहाँ पर देखेंगे तो तीन सौ रुपया छूट दिया गया है। अब परसेंटेज निकालना, अगर रुपया पूछ रहा है तो तीन सौ आंसर हो जाता है, बट परसेंटेज पूछ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, तीन सौ रुपया का छूट मिला है, कितने पे मिला है, मतलब अंकित मूल्य पर मिलेगा, तो तीन सौ रुपया का मिला है पच्चीस सौ पर, इंटू सौ कर देंगे। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, आप पच्चीस से हो चार बार में ये कट जाएगा, कितना ब-, चार बार में पच्चीस चौके सौ, तो कितना हुआ, तीन चौके बारह परसेंट का छूट मिला है, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं आ रहा होगा तो वीडियो दोबारा देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। फिर भी नहीं आए तो नीचे कमेंट कीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन एक उसका राइट आंसर हो गया है। अगला प्रश्न, केंद्रीय प्रवृत्ति में माध्य माध्यिका और बहुलक के बीच संबंध क्या है, ठीक है, मतलब माध्य माध्यिका और बहुलक के बीच पार्ट पच्चीस में मैं आप लोगों को बताया था, यहाँ पे भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्ट आंसर बता दे रहा हूँ, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन चार, बहुलक बराबर होता है तीन माध्यिका माइनस दो माध्य। तो ये प्रश्न रहा आप लोगों के लिए, माध्य बराबर सात दिया है, माध्यिका बराबर नौ, तो बहुलक बराबर क्या होगा आप लोगों को नीचे कमेंट में बतानी है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक मीनिंग दिया गया है जिसको कि अर्थमेटिक दिया गया है, ठीक है। तो अर्थमेटिक शब्द में आई अक्षर होने की प्रतिशत क्या है, प्रतिशत पूछ रहा है, ठीक है। तो ये कितने लेटर हैं आप लोग गिनेंगे, अगर तो गिनेंगे तो ये कितने लेटर हो जाएंगे, दस हो जाएंगे, यानी हंड्रेड परसेंट, यानी टोटल कितने हैं ये हंड्रेड परसेंट वाला कितने हैं, दस हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि आई अक्षर होने का प्रतिशत, तो आई कितना बार है, यहाँ पे है एक और यहाँ पे है एक, यानी दो बार है, दो है कितने में, दस में, इंटू हंड्रेड से गुणा कर देंगे प्रतिशत में हो जाएगा। अगर पूछता है कि आई कितना बार है तो दो बार है, पर परसेंटेज पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कर देंगे एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी कितना हो जाएगा दो यहाँ पे बीस परसेंट, ठीक है, ऑप्शन एक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, एक बल्लेबाज अपनी बारहवीं पारी में साठ रन बनाता है, इस प्रकार और सॉरी और इस प्रकार उसका औसत रन दो रन से बढ़ जाता है, उसकी ग्यारहवीं पारी के बाद औसत रन क्या था। यानी इस प्रश्न का मतलब है कि ग्यारहवीं पारी तक तो ठीक है, ग्यारहवीं पारी के बाद औसत, यानी बारहवीं पारी में उसने कितना रन बनाया, यही पूछ रहा है, ठीक है। तो अब देखिए पहले चलिए इसका सोल्यूशन हम करते हैं। तो बोला है क्या, एक बल्लेबाज अपनी बारहवीं पारी में साठ रन बनाता है, यानी ग्यारहवीं पारी में मान लेते हैं एक्स बनाया होगा, ठीक है, औसत से चल रहा होगा ना जी, तो बारहवीं पारी में तो यहाँ बोल रहा है कि साठ रन बनाया है, ठीक है। मान लेते हैं हम ग्यारहवीं पारी तक उसने एक्स रन बनाया, ठीक है, औसत रन एक्स था, ठीक है, तो ग्यारह एक्स प्लस साठ, अब क्या हो रहा है, जब बारहवीं पारी खेल ले रहा है तो उसको क्या हो रहा है कि इस तरह उसका औसत रन दो रन से बढ़ जाता है। ये तो बारह मैचों का हो गया कि ग्यारह मैच में ग्यारह एक बारहवीं पारी में साठ रन, तो दोनों को जोड़ दिए, ठीक है। अब देखिए क्या हो रहा है, बारहवीं पारी जब दो रन मतलब साठ रन मार देता है जब, तो बारहवीं पारी में क्या हो, बारहवीं पारी तक क्या हो जाता है कि पहले एक्स था औसत, बट इसमें दो रन बढ़ जा रहा है, ठीक है, तो एक्स प्लस दो हो गया। चलिए ग्यारह एक्स यहाँ से क्या हो जाएगा, बारह एक्स हो जाएगा प्लस चौबीस हो जाएगा ये, ठीक है, यहाँ पे ग्यारह एक्स रह जाएगा प्लस साठ हो जाएगा ये, ग्यारह एक्स माइनस बारह एक्स, सॉरी उधर से आएगा अगर तो क्या हो जाएगा माइनस एक्स हो जाएगा बराबर प्लस चौबीस है इधर, इधर प्लस ये साठ है तो उधर जाएगा माइनस में हो जाएगा, तो कितना बचेगा, तो यहाँ पे चौबीस में से साठ जाएगा आपको, तो यहाँ पे माइनस छत्तीस हो जाएगा क्योंकि माइनस का मान ज़्यादा होगा, ठीक है, माइनस माइनस कैंसिल, एक्स बराबर क्या आ गया छत्तीस, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न है, वार्षिक आधार पर चक्रवृद्धि पाँच परसेंट प्रति वर्ष की ब्याज दर पर आठ सौ रुपया की राशि कितने समय में आठ सौ बिरासी रुपया हो जाएगी। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। क्या दिया है, चक्रवृद्धि दिया है, मतलब चक्रवृद्धि ब्याज दिया है, ठीक है। तो चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, सी आई बराबर क्या होता है, P into one plus R by hundred के पावर एन। अब देखिए यहाँ पे सी आई मतलब चक्रवृद्धि ब्याज, पी मतलब मूलधन हो जाएगा, वन प्लस आर मतलब दर, एन मतलब समय, ठीक है। चलिए कितना है सी आई आपको कितना है, मतलब आठ सौ रुपया दे रहा है, तो चक्रवृद्धि मिश्रधन हो गया, ठीक है, चक्र सॉरी चक्रवृद्धि ये क्या हो जाएगा मिश्रधन, कितना हो जा रहा है आठ सौ बिरासी रुपया, ठीक है, आठ सौ बिरासी कितना था, आठ सौ रुपया था, ठीक है, मूलधन आठ सौ रुपया इंटू वन प्लस आर कितना है पाँच परसेंट, पाँच बटा में सौ पावर एन, ठीक है, एन रखिए या टी रखिए, एन बराबर इस समय है, ठीक है, एन बराबर आपको हो जाएगा ये समय। अब देखिए सोल्यूशन करते हैं इसको, तो इधर हो जाएगा आठ सौ बिरासी बटा में क्या हो जाएगा, आठ सौ उधर से आ जाएगा तो गुणा में है तो इधर भागा में, तो आठ सौ बटा में हो जाएगा बराबर। और क्या करेंगे, पाँच से एक बार में कर जाएगा बीस बार में, अब बीस एक बीस एक इक्कीस, इक्कीस बटा में बीस हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, पावर क्या हो जाएगा एन। अब देखिए चार सौ इकतालीस से दो, दो से चार सौ इकतालीस बार में कटेगा, और दो से चार सौ बार में कट जाएगा। अब हमको पावर सेम करना, सॉरी ये जो बेस है इसको सेम करना है, तो क्या करेंगे इसको, तो चार सौ इकतालीस को किसका वर्गमूल होता है, इक्कीस का स्क्वायर, मतलब इक्कीस का स्क्वायर होता है, ठीक है, और चार सौ बीस का, तो स्क्वायर कर देंगे बराबर इक्कीस बटा में बीस का क्या हो जाएगा एन हो जाएगा, इक्कीस बटा बीस से इक्कीस बटा बीस क्या हो जाएगा कैंसिल, एन बराबर क्या आ गया यहाँ पे दो वर्ष, ठीक है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। फिर वही चार्ट आया है, इसमें पूछ रहा है कि सभी विषयों में पचास परसेंट और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या कितनी है। चलिए तो क्या करना है, सभी विषयों में पूछ रहा है, ठीक है, सबको जोड़ लेना है कि इसने कितना किया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम परसेंटेज ना जोड़कर, मतलब पूरा अंक ना जोड़कर क्या करेंगे, परसेंटेज को ही ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो परसेंटेज को ऐड करेंगे तो देखिए ये हरीश का ऐड कर लेंगे, फिर रमन का, फिर राजेश का, फिर मनोज का, फिर अजमत का, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, जब हरीश का ऐड करेंगे तो आपको आएगा 270। इसी तरह सबका ऐड कीजिए। अब देखिए सबका जब जोड़ेंगे तो देखिए ये पहला वाला जो है हरीश का है, दूसरा वाला रमन का है, तीसरा वाला है ये राजेश का, चौथा वाला मनोज का, पांचवा का है जो अजमत का। अब बोल रहा है पचास परसेंट या पचास परसेंट से अधिक, सभी का अंक जो है पाँच सौ में ये आया हुआ है, ठीक है, पाँच सौ परसेंटेज में, ठीक है, तो पाँच सौ में ये आया हुआ है। अब देखिए पाँच सौ का आधा ढाई सौ होना चाहिए, ठीक है, तो ये पूछ रहा है पचास परसेंट, यानी पचास परसेंट बराबर इसमें कितना मतलब अंक जो होना चाहिए ढाई सौ या ढाई सौ से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें देखेंगे पहला वाला में तो ढाई सौ से ज़्यादा है, यानी एक ये हो गया, ये ढाई सौ से कम है, ठीक है। देखिए अब यहाँ से करते हैं, पहला जो ढाई सौ से ज़्यादा है ये हो जाएगा, ये जो है ढाई सौ से कम है तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ये ढाई सौ से ज़्यादा है ये भी हो जा सकता है, ठीक है, ये भी सही है। अब ये देखिए दो सौ दो है तो ये कम है, एक सौ इकसठ ये भी कम है, यानी कितने छात्र हुए, तो दो छात्र हुए, ठीक है। कौन कौन, तो हरीश हुआ और इस थर्ड पे कौन है, राजेश हुआ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा दो छात्र, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगला प्रश्न, कितने प्रतिशत प्रतिवर्ष की साधारण ब्याज दर पर अठारह सौ रुपया यानी एक हज़ार आठ सौ रुपया की राशि दस वर्षों में सत्ताईस सौ हो जाएगी, ठीक है। यानी अठारह सौ रुपया था, सत्ताईस सौ हो गया, यानी कितना ब्याज बढ़ जा रहा है, नौ सौ रुपया बढ़ रहा है, ठीक है। मैंने अठारह सौ रुपया दिए थे, नौ सौ रुपया एक्स्ट्रा हमको मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि कौ परसेंट के दर पर देंगे कि मतलब नौ सौ रुपया ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ क्या क्या है, साधारण ब्याज के दर से, तो साधारण ब्याज एस आई बराबर क्या होता है, P R T by hundred, यानी मूलधन इंटू समय इंटू दर बटा में सौ। तो मूलधन कितना है यहाँ पे अठारह सौ, समय कितना है दस वर्ष, दर का पता नहीं, बटा में क्या कर देंगे सौ। एस आई बराबर दिया कितना है, अब देखिए यहाँ पहले क्लियर कर लेते हैं, एस आई बराबर कितना दिया है तो सत्ताईस सौ, तो ये मिश्रधन दिया है, यानी अठारह सौ रुपया दिया है, सत्ताईस सौ रुपया हो गया, तो दोनों का मतलब कितना बढ़ जा रहा है नौ सौ, तो नौ सौ ब्याज हो जाएगा साधारण ब्याज, ठीक है। अब देखिए एस आई को जैसे हटा देते हैं, ठीक है, यहाँ पे हो गया दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ठीक है। अब देखिए नौ से ये दो बार में, एक जीरो से एक जीरो, दो से ये पाँच बार में, ठीक है। अब देखिए ऊपर यहाँ इधर क्या बचा है, इस बार क्या बचा है आर बाई फाइव, ठीक है, इधर एक बचा है, पाँच इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा पाँच, आर आर बराबर क्या हो जाएगा पाँच परसेंट, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। अगला प्रश्न है, दो मीटर भुजा वाले घन बॉक्स में पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन रखे जा सकते हैं, दोनों क्या है घन है, ठीक है। दो सेंटीमीटर दो मीटर भुजा दिया है तो दो इंटू भुजा का मतलब है इसका आयतन क्या होता है, आयतन भर में रखा जाएगा तो दो इंटू दो इंटू दो हो गया, ठीक है। ये मीटर में था और ये क्या है सेंटीमीटर में रखा जाना है, तो यानी पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच। अब मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे, तो देखिए एक मीटर वाला कितना होता है सौ सेंटीमीटर, तो तीन गो मीटर दिया गया है, यानी सौ इंटू सौ इंटू सौ हो गया, ठीक है। अब बराबर वह सेंटीमीटर में भी हो गया, सेंटीमीटर में ये भी हो गया, ठीक है।
ऊपर दो सेंट दो मीटर घन वाले भुजा में पाँच मीटर पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन रखे जा सकते हैं, तो हम इसमें डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो पाँच आहा पच्चीस चौके सौ, और पाँच से ये कितना बार में कट जाएगा, बीस बार में, ठीक है। तो बीस चौके अस्सी, अस्सी से सौ में करेंगे तो कितना हो जाएगा, कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए तो क्या हो जाएगा, दो दूना के चार, दूना के आठ, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस दूना के चौंसठ, चौंसठ, अब का जीरो बचा है, दो गो एगो तीन गो, ठीक है। तो कितना हो गया, चौंसठ हज़ार। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न, एक व्यक्ति साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक स्थान पी से दूसरे स्थान के ऊपर जाता है, ठीक है। ये स्थान पी हो गया, ये क्यू हो गया। अब देखिए, और अपनी गति को पचास, पहले जा कितना से रहा है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा से, ठीक है, साठ किलोमीटर प्रति आवर। अब बोल रहा है कि और अपनी गति को पचास परसेंट बढ़ा करके क्यू पर वापस आता है, क्यू पर नहीं क्यू से वापस आता है, ठीक है। साठ किलोमीटर से गया है यहाँ पे और यहाँ से वापस जो आ रहा है ये मतलब ये जाने का है, ठीक है, ये जो है दिशा ये जाने का है। अब आ रहा है तो कितना, पचास परसेंट गति बढ़ा करके, तो साठ का पचास परसेंट बढ़ा देंगे तो साठ पचास परसेंट और बढ़ गया, यानी साठ तीस नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से आ रहा है, ठीक है। अब क्या पूछ रहा है, व्यक्ति की औसत गति क्या है, तो औसत गति बराबर मैंने क्या बताया था, टू एक्स वाई, मतलब पहली और दूसरी गति, ठीक है, जाने का एक्स मान लीजिए, आने का वाई मान लीजिए, ठीक है। तो two X Y, X Y की जगह क्या हो जाएगा, एक्स की जगह पर साठ और वाई की जगह पर हो जाएगा नब्बे, बटा में एक्स प्लस वाई, नब्बे और साठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पचास, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ठीक है। और तीन से ये कट जाएगा पाँच बार में, तीन से कट जाएगा ये तीन बार में, पाँच से ये कट जाएगा आपको बारह बार में, तो बारह दूना चौबीस दिया बहत्तर, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, ठीक है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, रहीम और हरीश क्रमशः पंद्रह दिनों और दस दिनों में एक काम को पूरा कर सकते हैं। यदि वे एक साथ काम करते हैं तो कितने दिनों में वही काम को पूरा करेंगे, ठीक है, यानी सेम वर्क को। रहीम को आर लिखते हैं, आर कितने दिनों में कर सकता है, पंद्रह दिन में। हरीश को एच लिखते हैं, हरीश कितने दिनों में, दस दिनों में, ठीक है। टोटल काम करने के लिए क्या मैंने बताया था, यहाँ कोई छोटी संख्या रखना है जो कि दोनों से डिविजुअल हो, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा तीस, ठीक है। ऐसा नहीं है कि तीस रखेंगे, आप साठ भी रख सकते हैं, मतलब दोनों से डिविजुअल होने वाली संख्या आपको रखनी है, ठीक है। तो ये अब टोटल वर्क आ जाएगा, ठीक है। तो ये पंद्रह दिन में तीस गो, मतलब मान लीजिए कि कुछ काम कर सकता है, मान लीजिए यूनिट या ईंटा रख लीजिए, ठीक है। पंद्रह दिन में तीस ईंटा धोता है तो एक दिन में कितना धो सकता है, ये दो ईंटा धो सकता है, ठीक है। और दस दिन में तीस गो ढो रहा है तो एक दिन में कितना ढो सकता है, तीन गो ढो सकता है। और बोल रहा है कि दोनों साथ मिलकर कर रहे हैं, ठीक है। ये अकेले अकेले का था, अकेले मतलब एक दिन में दो गो ढोएगा और तीन गो ढोएगा, और दोनों साथ ही मिल जाएंगे तो एक दिन में कितना ढो सकते हैं, पाँच गो ढो सकते हैं। और तीस गो ढोबे करना है तो तीस गो और एक दिन में पाँच गो, ठीक है, एक दिन में पाँच गो तो तीस गो क दिन में, तो तीस बटा पाँच कर देंगे तो क्या आ जाएगा, पाँच छक्का तीस, छः दिन आ जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु के विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात जो है सात अनुपात तीन है, ठीक है। वस्तु के लाभ और विक्रय मूल्य के बीच अनुपात क्या होगा? अब देखिए हम अनुपात को वहीं ले लेते हैं, ठीक है। विक्रय मूल्य कितना दिया है यानी एस पी कितना दिया है, सात दिया है, और क्रय मूल्य यानी सी पी कितना दिया है, तीन दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है लाभ और विक्रय मूल्य के बीच अनुपात, तो यहाँ पे लाभ कितना हुआ, तीन रुपया में खरीदा था और सात रुपया में बेच दिया, तो चार रुपया लाभ हो गया। अब क्या बोल रहा है कि अनुपात केकर केकर अनुपात पूछ रहा है हो, तो यहाँ पे लाभ का, तो लाभ चार अनुपात हो गया, ठीक है। चार अनुपात यहाँ पे लिखेंगे और विक्रय मूल्य के बीच अनुपात, तो विक्रय मूल्य कितना किया है, एस पी, वही मतलब सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य, तो कितना, तो सात अनुपात में बेचा है, तो चार यहाँ पे चार हो गया लाभ और सात ये हो गया, तो चार अनुपात सात हो जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न है, पंद्रह वस्तुओं का क्रय मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, लाभ या हानि प्रतिशत। अब देखो पंद्रह पंद्रह गो वस्तु खरीदा आ जो है बारह वस्तु के बेच के मतलब बरोबरी कमा लेता है, ठीक है। मान लेते हैं पंद्रह गो वस्तु का कितना रुपया में खरीदा होगा, एक रुपया में एगो के एक रुपया में, तो पंद्रह गो के पंद्रह रुपया में खरीदा। आई कै रुपया में कै गो के बेच रहा है, ये बारह गो के पंद्रह रुपया में बेच रहा है, ठीक है। बारह गो के कितना में दे रहा है, पंद्रह रुपया में बेच दे रहा है, ठीक है। यानी खरीदा बारह रुपया में, ठीक है। यहाँ से देखिए क्या निकलता है, जैसा कि मैंने माना था यहाँ पे कितना कि एक वस्तु को एक रुपया में, तो पंद्रह वस्तु खरीदा पंद्रह रुपया में, ठीक है। अब देखिए बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर, यानी बारह गो वस्तु को बेच रहा है कितना में, पंद्रह रुपया में, और खरीदा कितना में था, तो एक वस्तु एक रुपया में, यानी बारह वस्तु बारह रुपया में खरीदा, और बेचा कितना में, पंद्रह रुपया में। अब देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि लाभ हुआ हानि, अभी बारह रुपया में खरीद ले है आप पंद्रह रुपये में बेच रहा है, तो यहाँ क्लियर लग रहा है का कि तीन रुपया फायदा कमाया है, तो फायदा को तो लाभ बोलते हैं, मतलब विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे लाभ कितना हो जाएगा, यानी प्रॉफिट, प्रॉफिट आपको हो जाएगा तीन रुपया, ठीक है। अब प्रतिशत में पूछ रहा है, अब प्रति मतलब लाभ या हानि पूछता है खाली तो तीन रुपया हो जाता, ठीक है, लाभ तीन रुपया लाभ हो जाता, ठीक है। यहाँ प्रतिशत पूछ रहा है तो प्रतिशत निकाल लेते हैं, तीन रुपया लाभ हुआ है कितना पे, तो पंद्रह रुपया पे। देखिए यहाँ से थोड़ा सा हम ही घूमेंगे, ठीक है। लाभ होगा जब तक किस पे होगा, क्रय मूल्य पे होगा, ठीक है, ना कि विक्रय मूल्य पे लाभ होगा। तो तीन रुपया लाभ हुआ है कितने पे, बारह रुपया पे, इंटू सौ कर देंगे, ठीक है। तीन से चार बार में कैंसिल है, चार से ये कट जाएगा पच्चीस बार में, तो पच्चीस परसेंट लाभ हो जाएगा। यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, ठीक है। अगला प्रश्न है, दो समबाहु त्रिभुजों का क्षेत्रफलों का अनुपात, मतलब दो समबाहु त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल का अनुपात कितना दिया है, तो छत्तीस अनुपात चौंसठ, तो उनकी ऊंचाई का अनुपात, ठीक है। अब देखिए एच वन मान लेते हैं बाई एच टू, और आप बाकी सब इधर जो एक्स वाई जेड होगा ये तो कट जाएगा, दोनों में सेम होगा, ठीक है। तो H one by H two के ऊंचाई का अनुपात पूछा है, बराबर कितना दिया है, इसका मतलब मान लीजिए समबाहु त्रिभुज, पहला का समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल हो गया, दूसरा का क्या हो गया, तो H one by H two बराबर कितना दिया है, छत्तीस बटा में चौंसठ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, छः से ये छः बार में कट जाएगा, ये छः से सॉरी देखिए H one square H two square हो जाएगा, ठीक है। इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, वर्गमूल हो जाएगा दोनों पे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा छः और आठ, ठीक है। इसे भी कटा सकते हैं, तीन दुना छः, चार दुना के आठ, तो देखिए तीन चार नहीं दिया, छः आठ दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। यानी आप लोगों को ऐसा प्रश्न पूछे कभी भी, ठीक है, ऊंचाई का अनुपात पूछे, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात दिया गया है तो उसका ठीक आप लोगों को वर्गमूल निकालना है। छत्तीस का कितना हो जाएगा छः और चौंसठ का हो जाएगा आठ, छः रेशियो छः रेशियो आठ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसका राइट आंसर। कोई कोई क्वेश्चन आपको दे देगा मतलब तीन अनुपात चार, तो वह भी सही हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें नहीं रहेगा तो दोनों ऑप्शन नहीं रहेगा, कोई एक ही रहेगा। अगला प्रश्न है, छः व्यक्ति चौबीस दिन में छत्तीस एकड़ के फस छत्तीस एकड़ फसल की कटाई करते हैं, तो बारह व्यक्ति अठारह दिनों में कितने एकड़ फसल की कटाई करेंगे। अब देखिए इससे आसान तो कोई क्वेश्चन होगा नहीं। देखिए तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि छः व्यक्ति चौबीस दिन में छत्तीस एकड़, छः गो व्यक्ति हैं चौबीस दिन में कितना एकड़, छत्तीस एकड़ बराबर। अब देखिए यहाँ पे क्या है, बारह व्यक्ति अठारह दिन में, आप ऐसे भी कर सकते हैं या, या आप ऐसे भी कर सकते हैं कि छत्तीस है, छत्तीस एकड़ के कितना में, तो छः व्यक्ति लग रहे हैं चौबीस दिन लग रहे हैं, ठीक है। तो अब बा अब बोल रहा है कि बारह व्यक्ति अठारह दिनों में कितने में करेंगे, ठीक है। तो बारह इंटू अठारह कर देंगे नीचे, आ एक एक एकड़ करेंगे, तो इसे भी बना सकते हैं या ऐसे भी बना सकते हैं, ठीक है। सॉरी वहाँ पे गलत हो रहा है, ठीक है। अब देखिए ऐसे ये वाला आसानी पड़ती है, ठीक है। छः व्यक्ति चौबीस दिन में ए, क्या करते हैं छत्तीस एकड़, तो छः इंटू चौबीस इंटू छत्तीस कर दिए। अब देखिए तो बारह व्यक्ति अठारह दिन में कितना एकड़ करेंगे, तो हम नहीं पता है तो एक्स लिख लेते हैं, ठीक है। अब देखिए बारह से ये दो बार में, अठारह से ये दो बार में, तो कितना आ गया एक्स बराबर दो दूना चार, चार छक चौबीस, यानी चौबीस एकड़ ये काट देंगे, ठीक है। अब बारह व्यक्ति अठारह दिन में, यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक। अगला प्रश्न ये बोडमास से है, इसका हम मान बता ही देते हैं, ठीक है। पूछ रहा है इसका मान क्या है, तो अब देखिए सबसे पहले देखिए इसके अनुसार अगर देखेंगे तो ये आंसर इसमें गलती दिया है, ठीक है। पहले जो रूल है उसके अनुसार हम बनाते हैं यहाँ पे। अब देखिए सबसे पहले यहाँ आप करेंगे छोटा कोष्ठ, यहाँ क्या हो जाएगा चौबीस, यहाँ डिवाइड का चिन्ह है डिवाइड कर देते हैं, टू टू या फोर प्लस टू, ठीक है, इस छोटा कोष्ठ का हो गया। तो चार से ये छः बार में यानी छः दो कितना हो गया आठ हो गया यहाँ पे, ठीक है। इतने का मान, इतना टोटल का मान क्या आ गया आठ आ गया, ठीक है। अब देखिए अब इसके अनुसार अगर आप करेंगे, ठीक है, इसके अनुसार कितना हो जाएगा पाँच आठ तेरह, तेरह में से दो गया ग्यारह आना चाहिए, बट ग्यारह ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो आप लोग ऐसा कीजिएगा कि ये सब छोटा छोटा क्वेश्चन जो है यही सब क्वेश्चन आपको आंसर ही गलत दे देगा, ठीक है। तो आप लोगों को इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, आपको इंग्लिश लैंग्वेज करके भी देख लेना है, फिर भी उसमें भी गलत हो तो आपको इसमें से भिड़ाना है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मिस्टेक क्या किया है यहाँ पे मैं बता देता हूँ आप लोगों को। देखिए यहाँ पे प्लस कर दिया है, बट यहाँ पे माइनस कर देने से सही हो जाएगा, ठीक है। तो चार सौ चौबीस से छः और छः में से दो गया क्या हो जाएगा चार, और पाँच चार नौ और नौ में से दो गया सात, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो, ठीक है। तो ऐसे ऐसे प्रश्न आपको मिलेंगे देखने को, हर एक shift में नहीं मिलेंगे बट किसी ना किसी shift में मिलेंगे, तो इस सब क्वेश्चन को इग्नोर करते चलिएगा, ठीक है। मतलब इसे थोड़ा सा समय दीजिएगा, बना तो वही ठीक है, नहीं आंसर आ रहा है तो भी ठीक, ठीक है। बाद में जब आंसर किया आएगा उसका रेस्ट कर दिया जाएगा, बट हाँ आपको टिक करके ज़रूर आना है।
ठीक है, क्योंकि ऐसा मत कीजिएगा बिना टिक किए छोड़ेगा, टिक करेंगे तभी नंबर ऐड होगा। अगला प्रश्न है, सौ संतरे चार सौ रुपया में खरीदे जाते हैं और साठ प्रति सॉरी साठ रुपया प्रति दर्जन की दर से बेचे जाते हैं, तो लाभ या हानि प्रतिशत। अब देखिए सौ रुपया में चार सौ संतरे खरीदे गए, ठीक है। देखिए ये भी पढ़ने में भी मिस्टेक होता है, ठीक है, यहाँ पे मैं माफ़ी चाहूँगा, देखिए उल्टा पढ़ दिया यहाँ पे। सौ संतरे जो हैं चार सौ रुपया में खरीदे जाते हैं, ठीक है, सौ संतरे चार सौ रुपया में खरीदे जाते हैं, यानी एक संतरे कितना रुपया में खरीदे गए, चार रुपया में। अब देखिए साठ रुपया प्रति दर्जन, यानी साठ रुपया में बारह संतरा जो है बेचा जा रहा है, ठीक है, यानी एक संतरा कितना में, तो साठ बटा बारह यानी पाँच रुपया में बेचा कितना में जा रहा है, पाँच रुपया में। अब देखिए, अब देखिए यहाँ से हम सौ संतरे कहाँ क्लियर कर लेते हैं, ठीक है, खरीदा कितना में, चार सौ रुपया में, ठीक है, पूरा टोटल संतरा। अब बेचा है कितना में, मतलब पाँच इंटू सौ यानी पाँच सौ में बेचा है, ठीक है। तो ये हो गया आपको एस पी, ये क्या था, सेलिंग प्राइस, मतलब सॉरी ये हो जाएगा आपको कॉस्ट प्राइस, ठीक है, क्रय मूल्य, ये हो गया आपको विक्रय मूल्य। अब बोला है ला, लाभ या हानि, और चार सौ रुपये में खरीदला पाँच सौ में बेच दिला तो हानि होता है हमारा, तो ये हानि कैंसिल करो, ठीक है, तो लाभ होगा, तो लाभ कितना होगा, चार सौ तो सौ रुपया लाभ होगा, कितना पर हुआ है, चार सौ पर, क्योंकि क्रय मूल्य पर लाभ होता है, ठीक है, इंटू सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार से ये कर जाएगा पच्चीस बार में, यहाँ पर कितना आंसर हो जाएगा, ऑप्शन तीन, पच्चीस प्रतिशत। अगला प्रश्न है, ये बोर्ड से है, इसका मान पूछ रहा है, ठीक है, इसका भी लगभग मैं देखिए बनाते हैं पहले, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है हमको, ऑफ या मतलब भागा या गुणा का जोड़ना है, ठीक है। सबसे पहले हमको ऑफ का काम करना है, यानी प-, उसके बाद पहले ब्रैकेट का, छोटा ब्रैकेट, ठीक है। तो ये ब्रैकेट ये है, इसका पहले मान हम निकाल लेते हैं, ठीक है, इसका। अब देखिए इसमें भी क्या करना है, तो बोडमास का रूल का पालन करना है। तो इसमें भी सबसे पहले क्या करेंगे हम, सबसे पहले करना है आपको BODMAS, B O, B for bracket, O for off, D for divide, यानी पहले डिवाइड करना है, ठीक है। तो बारह बटा चार है, तो इसके बदले में हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, तीन, और तितिरी, अब उसके बाद गुणा, तो तितिरी के क्या हो जाएगा, नौ, तीन से तीन में गुणा नौ। अब देखिए अब बीस और नौ कितना हो जाएगा, उनतीस, ठीक है। और उनतीस में से दो, सॉरी चलिए सही है, अभी सही है, ठीक है, बीस नौ उनतीस, और उनतीस में से दो जाएगा सत, सॉरी रुक जाइए, यहाँ पे गलती कर रहा था, तो यहाँ गुणा है तो ये दो गुना के क्या हो जाएगा, इसका, इसका कितना हो जाएगा, चार, ठीक है। तो उनतीस इंटू यहाँ पे हो जाएगा चार, ये गुणा ना होगा हो, ये माइनस होगा, ठीक है। तो यहाँ तक कितना आया हमको, ठीक है, यहाँ तक आया आपको उनतीस माइनस दो दूना के चार प्लस दस, ठीक है। अभी देखिए ये ब्रैकेट में रहने दीजिए इसको, इसको ब्रैकेट में रहने दीजिए क्योंकि यहाँ दो है, ठीक है, माइनस दो है।
अब देखिए उनतीस में से चार जाएगा पच्चीस, अब पच्चीस दूना के पचास, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा माइनस पचास हो जाएगा। चौवन में से माइनस पचास जाएगा तो कितना बचेगा, चार बचेगा, ठीक है। यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ तक, यहाँ तक क्या आ गया चार, ठीक है, चार। अब प्लस इधर दस दिया है तो चार दस कितना हो जाएगा चौदह। चलिए इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बस हो गया तो फिर से बना दे रहे हैं, ठीक है। चौवन माइनस दो है, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं, पहले ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ करेंगे सॉल्व तो क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ से तीन आएगा, ठीक है, और तीन तीन क्या हो जाएगा नौ हो जाएगा, बीस नौ कितना हो जाएगा उनतीस हो जाएगा। यहाँ तक का मान कितना आ गया, यहाँ टोटल का मान कितना आया उनतीस, ठीक है, माइनस अब क्या हो जाएगा ये दो दूना के चार कर देंगे तो अभी यहाँ टोटल का मान कितना हो जाएगा, इस छोटा ब्रैकेट का मान पच्चीस हो जाएगा, ठीक है, उनतीस में चार गया पच्चीस, और दो से गुणा करना है तो पच्चीस दूना के कितना हो जाएगा पचास, ठीक है, तो पहले चौवन है, चौवन माइनस पचास, अब देखिए प्लस दस, तो चार हो जाएगा जगह दस कितना हो जाएगा चौदह, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार। आज का लास्ट प्रश्न है, दो संख्याओं का अनुपात दिया है आठ अनुपात तीन, ठीक है, और उनका अंतर जो है मतलब हिस्सा अनुपात मतलब हिस्सा होता है, ठीक है, आठ हिस्सा इसका है, तीन हिस्सा इसका है, टोटल हिस्सा ग्यारह हिस्सा है, ठीक है। अब देखिए उनका अंतर जो है एक सौ बीस है, तो दोनों संख्याओं में छोटी संख्या कौन सी है, अंतर, तो आठ हिस्सा और तीन हिस्सा, अंतर कितना हुआ पाँच हिस्सा का, यानी पाँच अनुपात, पाँच अनुपात बराबर दिया है एक सौ बीस, तो पाँच से ये कर जाएगा चौबीस बार में। अब बोल रहा है छोटी संख्या, तो छोटी संख्या यहाँ पे देख सकते हैं कौन छोटी संख्या है, आठवां हिस्सा है या ये, मान लीजिए दोनों में एक से गुणा कर दिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो आठ एक्स छोटा होगा तीन एक्स, तो तीन एक्स, तो तीन से गुणा कर दीजिए, तीन इंटू चौबीस कितना हो जाएगा चौबीस या बहत्तर, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, ठीक है। चलिए आज जो है आपको बाईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस का shift -2 में जो भी मैथ के पच्चीस प्रश्न पूछे गए थे वो सब क्लियर कर दिया, ठीक है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ओके थैंक यू, जय हिंद जय भारत। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो वीडियो से मदद मिली होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप लोग कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। सबसे पहले एक नोट करने वाली बात, आप लोग ये मत सोचिएगा कि मैं टीचर हूँ, मैं टीचर उचर कुछ भी नहीं हूँ, आप लोगों में से ही मैं एक हूँ, ठीक है, मुझसे भी गलतियाँ होती है, हो सकती है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, ठीक है। बट इसमें मतलब मैं कोशिश करता हूँ कि मुझसे कोई गलती ना हो और समझाऊँ अच्छे से कि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। तो चलिए अगर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको मन करेगा तभी कीजिएगा, ठीक है, बरियारी नहीं है कोई कि मतलब सब्सक्राइब कीजिए तो आइकन दबाइए, कोनो मजबूरी मतलब बरियारी नहीं है, आपको मन करे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, आपके लायक होगा तो, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।